नमस्कार फ्रेंड, मैं हूं चंदन पटेल और देखिए आज मैं बात करने जा रहा हूं कि गिरती हुई मार्केट के अंदर माल FII ने कहां पे उठाया। मतलब गिरती हुई मार्केट के में FII ने इस छः स्टॉक में माल उठाया है। कौन से छः स्टॉक हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ। और अगर आप फ्री क्रिप्टो माइनिंग करना चाहते हैं तो आप ज़रूर मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें। देखिए जो पहली कंपनी है वो है डिक्सॉन टेक्नोलॉजी, जिस जो मिड कैप हो चुकी है और इसका सारा चीज़ सब कुछ बढ़िया चल रहा है, बेहतरीन चल रहा है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। और पिछले पाँच सालों में अगर आपने एक लाख रुपए लगाया होता तो ये आपका एक लाख तेईस लाख हो गया होता, ठीक है ना। अब हम यहाँ पे देखते हैं कि FII ने कहाँ पे बाइंग की है। यहाँ पे आप देख सकते हैं क्वार्टरली में 3.36% की इन्होंने बाइंग की है और इस स्टॉक पे आपका ध्यान ज़रूर होना चाहिए। और ये मार्केट लीडर है, इसके ये क्या-क्या प्रोडक्ट बनाता है ये आप यहाँ पे देख लीजिए, जो कि इसके टक्कर में कोई भी ऐसा नहीं है कि इसका टक्कर दे सके। देखिए रेवेन्यू कहाँ-कहाँ से इनका आता है, मोबाइल फ़ोन से, कंज्यूमर होम एप्लीकेशन, जो लाइटिंग का प्रोडक्ट है वहाँ से, लोकेशन क्या-क्या है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं, इंडिया और अदर कंट्री, ठीक है ना। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में देखिए, जो नेक्स्ट स्टॉक है उसका नाम है इंडियन एनर्जी एक्सचेंज लिमिटेड, जिसको हम बोलते हैं आई ई एक्स। आप यहाँ पे देख सकते हैं। हम इस स्टॉक की बात करें तो इस स्टॉक का जो परफॉर्मेंस है वो लगभग पाँच साल में 236% का रिटर्न है। अभी ये कंपनी स्मॉल कैप है और अगर हम इस स्टॉक की बात करें तो इस स्टॉक का जो फाइनेंस है वो भी बढ़िया है, बेहतरीन है। और यहाँ पे जो FII हैं वो लगभग 4% के आसपास इन्होंने होल्डिंग उठाई है, ठीक है। तो ये मेरे को बहुत ही बेहतरीन लगा। और देखिए इनका ये जो है ट्रांजैक्शन फीस है और कुछ एनुअल सब्सक्राइबर है वहाँ से आता है, और अदर से 17% के आसपास इनके पास रेवेन्यू इकट्ठा होता है। और अभी तक ये स्मॉल कैप है कंपनी और ये बस खाली इंडिया में ही काम करती है।
देखिए जो नेक्स्ट स्टॉक है ये मैन्युफैक्चरिंग करता है पेंट का, ठीक है, लेकिन यहाँ पे एक ट्विस्ट है बहुत ही ज़बरदस्त, मैं आपको बताता हूँ क्या है। ये पेंट का मैन्युफैक्चरिंग करता है। अब हम यहाँ पे अगर हम रेवेन्यू की बात करें तो देखिए रेवेन्यू कहाँ कहाँ से आता है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। लोकेशन यहाँ पे आप देख सकते हैं लोकेशन। और इसमें एक ट्विस्ट क्या है कि आप यहाँ पे देखिए रेवेन्यू और प्रॉफिट लगातार बढ़ रहा है, लेकिन स्टॉक की जो रिटर्न है वो उतना ज़्यादा कुछ खास आया नहीं है, क्योंकि अगर हम ओवरऑल रिटर्न की बात करें तो देखिए अभी माइनस में ही है कंपनी, मतलब रिटर्न के हिसाब से माइनस में है, अभी हाल फिलहाल तीन साल से कम ही हुआ है। और इसी की वजह से यहाँ पे आप देखेंगे तो FII ने भारी सेलिंग की है, लगभग 18% शेयर सेल किया है, ठीक है ना, आप देख सकते हैं। पहले उनके पास जून 2024 में 33% के आसपास था, अभी उन्होंने यहाँ पे घटाकर one five point four nine percent कर लिया है। वहीं पे डीआई जो है जून 2024 में 0.70 के आसपास जहाँ पे होल्डिंग थी, अभी एफ I D I's ने मतलब डोमेस्टिक इन्वेस्टर, ठीक है, FII मतलब फॉरेन इन्वेस्टर, ठीक है ना, वहीं पे आ, इन्होंने लगभग चौदह one four point five eight percent की होल्डिंग यहाँ पे उठाई है, ठीक है। तो ये बहुत ही बेहतरीन बात है। और यहाँ पे आप देखिए अब डी आईज और FII दोनों की होल्डिंग लगभग लगभग बरोबर के आसपास हो गई। तो अब इस स्टॉक में तेज़ी देखने को मिलेगा, क्यों? क्योंकि अगर FII ने यहाँ पे माल सेल किया है तो कहीं ना कहीं तो फ़र्क पड़ेगा और फिर से ये बाइंग करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो ये बहुत ही बेहतरीन है। और रेवेन्यू अगर लगातार किसी कंपनी का अगर बढ़ रहा है, रेवेन्यू और प्रॉफिट ग्रोथ अगर लगातार किसी कंपनी का बढ़ रहा है, तो आप समझिए कि उसमें कुछ ना कुछ तो हलचल होने वाली है, ठीक है। अभी इन्होंने कुछ चाइना के मार्केट में पैसा लगाया है FII ने, इसीलिए थोड़ा सा शांति है। बस थोड़ा सा रुक जाइए। ये कंपनी अपने जो हाई है, ओवरऑल हाई है, जो हाई है वो है 1720 का, ठीक है, मतलब सॉरी बावन वीक हाई की मैं बात कर रहा हूँ। अगर हम ओवरऑल की बात करें तो जो ओवरऑल जो हाई है वो है लगभग छब्बीस सौ रुपये का, छब्बीस सौ पाँच रुपये का। तो आप समझिए अगर छब्बीस सौ पाँच रुपये पे ये स्टॉक गया है और अभी पंद्रह सौ पे चल रहा है, कंपनी में सब कुछ सही चल रहा है, कोई भी दिक्कत नहीं है, रेवेन्यू भी अच्छा खासा तेज़ी है और यहाँ पे जो प्रॉफिट ग्रोथ है वो भी लगातार बढ़ते हुए जा रहा है। और कर्जा ना के बरोबर है, देखो जीरो जीरो है, अभी थोड़ा सा कर्जा है थ्री पॉइंट ज़ीरो एट करोड़ का, तो मतलब थोड़ा बहुत तो कर्जा लेना पड़ता है क्योंकि दिखाना पड़ता है ना। तो इसीलिए आप ज़रूर ध्यान रखिए इस कंपनी के ऊपर। और अभी ये कंपनी स्मॉल कैप है तो फ्यूचर में एक अच्छा आपको ग्रोथ देगी। चलिए हम नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर चलते हैं। देखिए कंपनी का नाम है one global service private limited. इस कंपनी में थोड़ा सा आप ध्यान रखना क्योंकि कंपनी बहुत भाग चुकी है। तो आप बोलोगे अरे भाई कैसे भाग चुकी है, तो मैं बता रहा हूँ कंपनी अभी माइक्रो कैप है। एक साल में इसने रिटर्न लगभग 335 परसेंट का दिया है। और अगर हम तीन साल की बात करें तो तीन साल में ये कंपनी ने लगभग छः सौ इक्यासी परसेंट का रिटर्न दिया है। पाँच साल में लगभग सत्ताईस गुना कर दिया है, सत्ताईस के अट्ठाईस गुना कर दिया, आप समझ लीजिए। एक लाख लगाया होता पाँच साल पहले तो ये कंपनी में लगभग आपको अट्ठाईस गुना, अट्ठाईस लाख के आसपास मिलता, ठीक है ना। अब हम यहाँ पे देखते हैं रिवेन्यू। रिवेन्यू खाली इसका जो है वो टेक्सटाइल से ही आता है, वो आप ध्यान दीजिएगा। और इसमें देखिए प्रॉफिट जो ग्रोथ है वो बहुत ज़्यादा तेज़ी देखने को मिला है। आप प्रॉफिट ग्रोथ और रेवेन्यू सब देख सकते हैं। इसीलिए यहाँ पे जो FII हैं वो यहाँ पे लगभग seven point two nine percent की जो होल्डिंग है इन्होंने बढ़ाई है यहाँ पे, ठीक है। तो इसके ऊपर आपकी नज़र ज़रूर होनी चाहिए और उसी के ही हिसाब से हमें आगे बढ़ना है। तो मैंने सारी डिटेल आपको बता दी कैसे कैसे क्या है। चलिए अब हम नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर चलते हैं। देखिए कंपनी का नाम है Cera investment and finance limited करके कंपनी है, जो कि अभी अड़तीस रुपये अट्ठाईस पैसे के आसपास चल रही है। और इसका जो हाई है बावन वीक का वो है अड़तालीस रुपये अड़सठ पैसे।
ये कंपनी भी अभी माइक्रो कैप है और अगर हम इस स्टॉक की रेवेन्यू की बात करें तो सारा का सारा जो अमाउंट है वो फाइनेंस से ही आता है और जो फाइनेंशियल कंडीशन है वो आप देख सकते हैं। दो क्वार्टर तक तो मतलब दो ईयर तक तो ये सही नहीं था बाईस तेईस में, लेकिन उसके बाद 2024 में इन्होंने बहुत ही बड़ा जंप लिया है और एक अच्छा खासा जंप लिया है। और अगर हम यहीं पे देखें कि जो ग्रोथ है, ठीक है ना, ग्रोथ के साथ साथ आप यहाँ पे देख रहे हैं कि FIIs ने क्वार्टर क्वार्टर में लगभग 1.83 परसेंट की होल्डिंग बाइंग की है, जबकि ओवरऑल इन्होंने one four one four point six eight percent की होल्डिंग इन्होंने वन ईयर में ही की है। तो ये बहुत ही बेहतरीन बात है कि किसी भी एक छोटी सी कंपनी में FIIs घुस के क्या से क्या तेज़ी कर सकते हैं। ठीक है, उन, उनकी मन पसंदीदा हो जाती है कोई कोई चीज़। अब जो नेक्स्ट कंपनी है, नेक्स्ट कंपनी आप यहाँ पे देख सकते हैं गुजरात टोल रूम। देखिए भले से एक साल में थोड़ा ज़्यादा माइनस है, लेकिन यहाँ पे FIIs ने लगभग 27 परसेंट के आसपास होल्डिंग उठाई है, 27.15 के आसपास। देखिए छोटी सी कंपनी है और यहाँ पे उतना ज़्यादा कुछ आता नहीं है, ज़्यादा कुछ डिटेल आता नहीं है, लेकिन यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है कि 2023 और 2024 में बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट है और उसी के वजह से यहाँ पे FIIs ने एक अच्छा खासा माल उठाया है। यहाँ पे आपको समरी तो देखने को नहीं मिल रही है, लेकिन फ्यूचर में आपको समरी यहाँ पे जब अपडेट होगी तो आपको देखने को मिलेगी, ठीक है ना। कंपनी अभी माइक्रो कैप है और भारी गिरावट भी देखने को मिल रहा है कंपनी में, लेकिन जब एक अच्छी तेज़ी थी तो लगभग तीन साल में, अभी देखिए इतना गिरने के बावजूद भी, इतना गिरने के बावजूद भी तीन साल में लगभग दस गुना पैसा कर दिया है। अगर तीन साल आप पहले अगर पैसा लगाए होते तो भी आपका पैसा दस गुना हो गया होता। अगर आप यही पैसा अगर आप पाँच साल पहले लगाए होते तो आपका पैसा बत्तीस गुना हो गया होता, जो कि इतनी अभी जो हाई जो बना रहा था ये, जैसे यहाँ पे हाई क्या है, पैंतालीस रुपये पंचानवे पैसे, ठीक है। यहाँ पे आप देखिए यहाँ पे हाई आप देखिए पैंतालीस रुपये पंचानवे पैसे का जब हाई बना रहा था तब सोचिए कि ये कितना ज़्यादा रिटर्न दे रहा होगा, ठीक है। तो आ, हम एक उसी के हिसाब से देख के चलेंगे। एक अच्छा खासा करेक्शन भी है इस स्टॉक में, तो अपने को ध्यान उतना ज़्यादा नहीं देना है, बस यही देखना है कि जो मैंने पांच स्टॉक बताया आप उसके ऊपर रिसर्च खुद का करें और खुद एक डिसीजन लें। ना तो कोई रिकमेंडेशन है ना ही तो कुछ है, आप अपना खुद रिसर्च करके आप इसमें जो करना हो कर सकते हैं। धन्यवाद।